So hey guys this is Ayushman Biswari और यार इस वीडियो में अपन कवर करने वाले हैं basically compounds of alkali metals जो कि अपन के S Block में फर्स्ट चैप्टर में तुम लोग ने Inorganic chemistry में पढ़े होंगे। जो अपन के आते हैं ना बेसिकली sodium के कंपाउंड्स और यहाँ से calcium के कंपाउंड्स। तो यार ऐसे अगर अपन देखें तो यार इससे जनरली क्वेश्चंस कम पूछे जाते हैं, बट अगर इसके ऊपर आ जाए तो अपन ये नहीं बोल पाएंगे कि यार ये इंपॉर्टेंट नहीं था, क्योंकि यार कंपाउंड्स काफी इंपॉर्टेंट अपन के रोल प्ले करते हैं, चाहे वो पी ब्लॉक हो चाहे वो S Block हो, Inorganic chemistry के टर्म्स में, ठीक है। और ये आसान भी है, इतना कोई टफ भी नहीं है, मतलब तुम अगर मुश्किल से एक घंटा लगाओगे यहाँ से तो तुम्हें पूरे कंपाउंड्स याद हो जाएंगे, उनकी सारी REACTIONS, PROPERTIES, कहाँ से फॉर्म होते हैं, कहाँ पर फॉर्म होते हैं, सारी चीजें याद हो जाएंगी, सारे फॉर्मूले, ठीक है। तो अपन वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं, छोटी रखते हैं, और एक बस रिक्वेस्ट रहेगी, वीडियो को एंड तक क्यों देखना, क्योंकि बहुत सारी चीजें मैं वीडियो के बीच में बताता हूँ, ठीक है। तो वरना बाकी स-, बाद में काफी सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं कि भैया आपने ये नहीं बताया या आपने ये नहीं बताया, क्या इंपॉर्टेंट है क्या इंपॉर्टेंट नहीं है। लोग जनरली डायरेक्ट अपन के नोट्स के ऊपर कूद जाते हैं। तो वही वाली बात है, मैं सारी चीजें बताता हूँ, बस बात वही है कौन कितनी वीडियो देखता है, ठीक है। मैं सारी बताता हूँ इंपॉर्टेंट चीजें कि क्या क्या इंपॉर्टेंट है और क्या क्या नहीं, ठीक है। तो वीडियो शुरू करते हैं, और शुरू करने से पहले मैं जल्दी बता दूं, 120 लाइक्स का टारगेट रखते हैं, होप तुम लोग पूरा कर दोगे, ठीक है। सो इसी से शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो को। तो देखो यार, सबसे पहले अपन की यहाँ पे मैंने लिख रखा है यहाँ पे COMPOUNDS OF CALCIUM, ठीक है। तो अपन इसके ऊपर देखते हैं। पहले अपन की बात आ जाती है compound formula formed by, formed in, properties और यहाँ से रिएक्शन इन्वॉल्व के साथ अपन को यूजेस भी याद रखना पड़ता है, ठीक है। ज्यादा टफ नहीं है, मैं तुम्हें बताऊंगा कि क्या क्या इंपॉर्टेंट है और कैसे अपन को याद रखना है। देखो सबसे पहले अपन की यहाँ से बात आ जाती है calcium ऑक्साइड, जो कि सबसे कॉमन अपन का है, जिसका FORMULA हो जाता है सी ए ओ। इसकी फॉर्म्ड बाय अपन को पता है यार calcium carbonate C A C O three को हीट करके calcium oxide plus O two अपन का निकलता है। फॉर्म्ड इन, ये एक इंपॉर्टेंट आ जाता है क्योंकि ये कभी कभार क्वेश्चन ऐसा पूछ सकते हैं छोटा सा कि यार यहाँ पे calcium ऑक्साइड अपन का बेसिकली कहाँ बनता है, तो अपन को पता होना चाहिए ये बनता है अपन का रोटेटरी किल्न में, ठीक है। PROPERTIES क्या है, एब्जॉर्ब्स मॉइस्चर, साफ समझ में आ रहा है कि यार यहाँ से सी ओ है, अगर वापस से अपन का सी ओ टू उसको मिल गया, मॉइस्चर मिल गया तो एब्जॉर्ब करके सी ए सी ओ थ्री में कन्वर्ट हो जाएगा। कुछ कुछ REACTIONS जो इसकी इंपॉर्टेंट आती है वो अपन को याद रखनी है। इसका मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि तुम्हें पूरी स्टोकियोमेट्री याद रखनी है, नहीं, तुम्हें बस हल्का सा यही याद रखना है कि अच्छा इसके बाय प्रोडक्ट्स क्या बनते हैं, इसके एंड प्रोडक्ट्स क्या बनते हैं। क्योंकि बहुत बार ऐसा आ जाता है कि वो लोग बोलते हैं कि यार ये वाली प्रोसेस में ये जो रिएक्शन है इसका जो एंड प्रोडक्ट है ना उसका कलर ये है, तो वो वाला तुम प्रोडक्ट बता दो। तो इसमें हमने ये थोड़ी ना पूछा कि यार उसके कितने मोल्स निकल रहे हैं, उन्होंने केवल प्रॉपर्टी पे पूछ लिया क्या जो उसका एंड प्रोडक्ट है वो कितने निकल रहे हैं। बात समझ में आ रही है? तो अपन को ये वाली बात याद रखनी है। क्या आता है वही, अगर मैंने पानी के साथ अगर रिएक्ट कराया तो ये बन जाएगा calcium हाइड्रोक्साइड, जिसको अपन बोलते हैं बेसिकली स्लेकिंग ऑफ लाइम। ये तो यार अपन शायद नवीं क्लास या टेंथ क्लास से अपन पढ़ते हुए आते हैं slaking of lime. Similarly C O plus S I O two C S I O three, ये अपन ने मेटलर्जी में भी पढ़ा था। मेटलर्जी की वीडियो आई गेस तुम लोग ने देखी होगी क्योंकि वो one of the most viewed video है, ठीक है। आगे अपन का C O plus P four H ten के साथ अपन रिएक्ट करा के क्या बन जाता है, sodium सोला, सोडा लाइम, ये जो अपन को पता रहता है। आगे सिमिलरली अगर इसको मैं यहाँ से calcium के साथ रिएक्ट करा दूंगा तो ये मेरे पास calcium कार्बाइड बनता है, ठीक है। calcium कार्बाइड अपन ऑर्गेनिक chemistry में यूज करते हैं, जो, जो कि तुम लोग को पता होगा। सिमिलरली वही का-, कार्बन मोनोऑक्साइड तो अपन का रिलीज हो ही जाता है। यूज अपन का आ जाता है मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सीमेंट।
यूज अपन को इसलिए याद रखने हैं क्योंकि कभी कभार वो लोग क्वेश्चन ये पूछ सकते हैं कि यार अगर मुझे ये वाली चीज बनानी है तो इसमें मैं कौन सा कंपाउंड यूज करूंगा। चार ऑप्शन वापस से पकड़ा देंगे, अपन को ये वाला बताना पड़ेगा। आगे स्पीड में बढ़ते हैं, आगे बात आ जाती है calcium कार्बोनेट, जो कि जिसको अपन बोलते हैं वही सी ए सी ओ थ्री या फिर अपन का नाम हो जाता है लाइमस्टोन। कैसे बनता है वही calcium हाइड्रोक्साइड को सी ओ टू में पास करेंगे तो C A C O three plus H two O बन जाएगा। बट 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 एनसीईआरटी में एक इंपॉर्टेंट लाइन भी लिखी हुई है, excess must be avoided. C O two को तुम एक्सेस पास मत करना, वरना क्या होता है, वरना ये हो जाएगा calcium हाइड्रोक्साइड, calcium बाइकार्बोनेट अपन का बन जाएगा, C A H C O three बन जाएगा। बात समझ में आ रही, जो कि अपन का सॉल्यूबल होता है। और तुम्हें पता है कि C O C O three अपन का प्रेसिपिटेट फॉर्म में आता है, तो अगर ये सॉल्यूबल बन गया तो तुम इसको निकालोगे कैसे? ठीक है, ये वाली बात है ना कि ये सॉल्यूबल बन गया तो तुम निकालोगे कैसे। सी ए सी ओ थ्री तो भैया प्रेसिपिटेट बन जाता है, तो अपन इसको निकाल सकते हैं, सेपरेशन कर सकते हैं। तो ये वाली बात अपन की बात याद रखनी है, तुमने पढ़ा होगा कि अपन को ज्यादा एक्सेस अमाउंट में नहीं डालना है। आगे क्या है, C A C L two plus N A two C O three, यार ये तो सीधी सी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन तुम्हें पता ही है। आगे अपन का PROPERTIES में कुछ नहीं यार, normal C O two is evolve use as an antacid. Antacid समझ में आ रहा है क्योंकि ये बेस होता है। आगे सी ए सी ओ थ्री को वापस से वही हीट करेंगे तो अपन का टूट जाएगा C O plus C O two में। विथ एसिड के साथ अपन को रिएक्शन एक वापस से याद रखनी है, एसिड के साथ तुम्हें याद रखना है C O two plus H two O निकलता है। इसकी ट्रिक यहाँ से यही हो गई है ना। तो इसकी ट्रिक क्या हो गई कि भैया अगर मैंने calcium कार्बोनेट को, calcium कार्बोनेट को एसिड के साथ रिएक्ट करा तो पानी निकलेगा और सी ओ टू निकलेगा। सिंपल सी बात है, क्योंकि ये तुम्हें बहुत कॉमन रिएक्शन है ये। जैसे सी ए सी ओ थ्री की है ना, ये अपन की बहुत कॉमन रिएक्शन, तुम आगे पी ब्लॉक में भी पढ़ोगे, आगे बहुत ही जनरल इसकी आती है कि अगर इसको मैंने एसिड के साथ निकाला तो पानी और सी ओ टू निकलते ही निकलता है। और एक और प्रोडक्ट कौन सा, एक और प्रोडक्ट के लिए तुम यार आराम से इसकी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन करवा सकते हो। क्या ये वाली बात समझ में आई? सिंपल सी है। आगे अपन का मैन्युफैक्चर ऑफ क्विक लाइम, ठीक है भैया क्विक लाइम अपन का है। और दूसरा C A C O three plus M G C O three as a flux add करता है। वापस अपन ने यार यहाँ से मेटलर्जी में पढ़ा था कि फ्लक्स का मतलब क्या होता है और फ्लक्स के अपन के कंस्टिट्यूएंट्स भी क्या क्या होते हैं, ये वाली बात अपन ने पढ़ी थी। आगे अपन का पीओपी, पीओपी तो सबको पता है यहाँ से प्लास्टर ऑफ पेरिस, जिसका FORMULA होता है C S O four dot half H two O. ये बनता कैसे है? बेसिकली जिप्सम को गर्म करने से। जिप्सम क्या होता है? जिप्सम अपन का होता है C S O four dot two H two. इसमें दो वाटर ऑफ मॉलिक्यूल्स होते हैं जिसको अपन गर्म करेंगे तो डेफिनेटली कुछ वाटर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकल जाएंगे और जो बचेगा वो अपन का होता है जिप्सम। बट, बट अगर तुमने इसको ज्यादा गर्म कर दिया तो जितने भी वाटर ऑफ मॉलिक्यूल हैं वो पूरे ही निकल जाएंगे और ये अपन का मेरे पास बन जाएगा डेड बर्न्ट प्लास्टर में सी एस ओ फोर। तो ये वाली बात आती है कि अपन उसको इतना ज्यादा भी गर्म नहीं करना कि ये सीधा डेड बर्न्ट प्लास्टर में अपन का कन्वर्ट हो जाए। आगे hemihydrate of calcium sulphate, hemi मतलब हाफ, तो अपन ने बोली, बोल ही दिया ना यार यहाँ से C S O four dot half H two, hemihydrate मतलब आधा water of molecule of calcium sulphate. आगे सेटिंग प्रॉपर्टी और मिक्सिंग विथ हाई वाटर, ये तो भाई कॉमन सी बात है। सेटिंग प्रॉपर्टी पीओपी मतलब पढ़ा होगा ना कि अगर पीओपी में पानी डाल देते हैं वो एकदम पत्थर जैसी जम जाती है, तो ये तो मैंने लिखा है सेटिंग प्रॉपर्टी मतलब एकदम सेट हो जाती है, मजबूत बन जाती है, कड़क हो जाती है। आगे इसके यूज पे आते हैं सीधा। बिल्डिंग इंडस्ट्री डेफिनेटली आप पीओपी को तो भाई घर बनाने इन सब में काम आएगा। आगे immobilising the affected part of organ, immobilising मतलब फ्रैक्चर जो अपन के होता है ना, फ्रैक्चर वो हाथ में पहनते हैं ऐसे, वो भी तो पीओपी के बनते हैं।
बात समझ में आ गई? तो पीओपी यहाँ पर भी यूज आ जाता है अपन का कि भैया पीओपी अपन के इसमें भी है। ओके, बात समझ में आ रही है। आगे अपन का चलते हैं सीमेंट। सीमेंट तो यार सबको ही पता है, ठीक है, खा मत लेना, मौत हो सकती है, डेथ। आगे अपन का आ जाता है कैसे बनता है, ऐसा कुछ नहीं यार, यहाँ से इसकी कंस्टिट्यूएंट्स अगर अपन देखेंगे, calcium oxide plus, uh, silicon oxide S I O two, clay और ऑक्साइड्स। क्ले में बस तुम लोग थोड़ा सा ये याद रखना कि क्ले के जनरली अपन के जो होते हैं वो होता है सिलिका में अपन का हो जाता है एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम और अपन का आयरन। सिमिलरली रॉ मटेरियल्स में अपन का होता है लाइमस्टोन और क्ले। इसकी थोड़ी सी तुम प्रोसेस याद रखना कैसे कि लाइमस्टोन और क्ले को मैं हीट करता हूँ, को मैं हीट करता हूँ, फिर जो अपन के पास प्रोडक्ट बनता है उसको मैं डालता हूँ यहाँ से सीमेंट क्लिंकर में, है ना, यहाँ पे प्लस नहीं है, इसको तुम, इसको तुम यहाँ से ऐसा बता, हटा दो, हाँ, यहाँ पे अपन का बेसिकली बन जाता है सीमेंट क्लिंकर में। अब जो प्रोडक्ट बना है उसमें तुम मिक्स करो, mixed with two three percent weight of gypsum, gypsum है ना, mixed with two three percent of weight, इससे अपन का बनता है बेसिकली सीमेंट, ठीक है। छोटी सी प्रोसेस है, बट अपन को ये वाली बात याद रहनी चाहिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट रहती है। ओके, आगे चलते हैं। क्या बात आती है PROPERTIES में, कॉल्ड पोर्टलैंड सीमेंट इंपॉर्टेंट है, सबको पता है, अपन ने ये एनटीएससी के वक्त भी तैयारी करी थी भैया पोर्टलैंड सीमेंट बोलते हैं। आगे gypsum is added to slow down the setting property. अभी हाल अपन ने थोड़ी देर पहले बात करी कि भैया ये जम बहुत जल्दी जाती है, भैया अगर जम इतनी जल्दी जाएगी, बट कभी कभार अपन को ऐसा भी तो लग सकता है ना कि यार मुझे जमाना है, बिल्कुल जमाना है, बट थोड़े टाइम से जमाना है, क्योंकि कुछ काम में ऐसा नहीं है कि एकदम से जम जाए। तो उस प्रॉपर्टी और उस रेट को स्लो करने के लिए अपन ऐड करते हैं जिप्सम। इसके ऊपर मेंस में सवाल आ सकता है कि भैया जो मुझे पीओपी है उसकी सेटिंग रेट को कम करना है, तो मैं उसमें ऐसी क्या चीज डालूं? सिंपल सा आंसर, जिप्सम। क्या ये वाली बात समझ में आ रही है? आगे रीजन यहाँ पे क्या होता है, hydration of molecules with constituent particles of H two O का मतलब जो अपन के क-, अ, जिप्स, जो अपन के, अ, इसमें पीओपी में मॉलिक्यूल्स रहते हैं वो हाइड्रेट हो जाते हैं पानी के साथ और अपन के जम जाते हैं। बात समझ में आ रही है? आगे अपन देखते हैं बेसिकली इंग्रीडियंट्स। इंग्रीडियंट्स क्या है बेसिकली, डाई calcium सिलिकेट जिसका FORMULA हो जाता है C A two S I O four, tri calcium silicate C A three S I O five और tri calcium aluminate C A three A L two O six. अपन को बस सम-, सब पता होना चाहिए, calcium silicate, di calcium silicate, tri calcium silicate, tri calcium aluminate, तीनों के फॉर्मूले ज़्यादा टफ नहीं है, तो ये याद भी हो जाएंगे क्योंकि आगे इंपॉर्टेंट, अ, अपन के मॉलिक्यूल्स में या फिर कंपाउंड्स में आ जाते हैं। आगे पर अपन अगर इसका यूजेस देखें तो यार डेफिनेटली पता ही है, कंस्ट्रक्शन इन डैम्स और ब्रिजेस, सीमेंट और किस में काम आएगा, बात समझ में आ रही है, सीमेंट इन सबसे काम आता है। आगे अपन की बात आती है स्लेक्ड लाइम, जो कि इंपॉर्टेंट है। स्लेक्ड लाइम एक, अ, तुम्हें पता ही होगा, सबको ही पता है स्लेक्ड लाइम होता क्या है, calcium hydroxide, C A O H whole twice, जो कि अपन ने ऊपर अभी पढ़ा भी था। क्या होता है, कैसे बनता है, वही calcium ऑक्साइड को अपन पानी के साथ हाइड्रेट कर दो तो वो बन जाएगा calcium हाइड्रोक्साइड। बट, बट ये इसके ऊपर अपन का मेंस में सवाल आ चुका है। बहुत सिंपल सी बात है, बहुत छोटी सी बात है, बट इसके ऊपर मेंस में सवाल आ चुका है। कैसा आया था देखो, पहली बात एक्वा सोल्यूशन किसका, एक्वा सोल्यूशन अपन का जो calcium हाइड्रोक्साइड है इसके एक्वा सोल्यूशन को बोलते हैं लाइम वाटर। calcium हाइड्रोक्साइड के एक्वा सोल्यूशन को बोलते हैं लाइम वाटर। बट अगर मेरे पास है सस्पेंशन इन वाटर तो उसको बोलते हैं मिल्क ऑफ लाइम।
इसके ऊपर मेंस में सवाल आ चुका है कि भैया मिल्क ऑफ लाइम होता क्या है। उसमें एक ऑप्शन होगा भैया कि aqua solution of C H C O H whole twice, एक आ जाएगा भैया suspension of C O H whole twice in water, एक और कुछ और दे देंगे और तीसरा नन ऑफ दिस पकड़ा देंगे। अब बच्चा तो कंफ्यूज हो जाएगा। बच्चा कैसे कंफ्यूज हो जाएगा कि भैया एक्वा सोल्यूशन मतलब क्या फर्क है, क्योंकि लाइम वाटर उससे बनता है, सस्पेंशन इन वाटर ऐसा क्या फर्क है, बट फर्क होता है और ये अपन का सीधा सीधा एनसीईआरटी में मेंशन है। बात समझ में आ रही है। आगे डिसइंफेक्टेंट इन वाटर जो कि पता ही है। आगे इसकी कुछ REACTIONS अपन की आ जाती है। ये इंपॉर्टेंट है क्यों, क्योंकि अभी मैं तुम्हें बताता हूँ। जैसे वही calcium हाइड्रोक्साइड को अपन ने क्लोरीन डाला तो ये मेरे पास बच्चे को बन जाता है calcium chloride plus calcium oxychloride, calcium oxychloride जिसको अपन बेसिकली बोलते हैं हाइपोक्लोराइड। अब इंपॉर्टेंट बात यहाँ से आती है, जो हाइपोक्लोराइड है वो मैंने लिख रखा है कंस्टिट्यूएंट इन ब्लीचिंग पाउडर। इसके ऊपर रिएक्शन मतलब क्या आ सकता है, इसके ऊपर रिएक्शन ये आ सकता है कि भैया अगर मैंने, अ, calcium हाइड्रोक्साइड को क्लोरीन के साथ, क्लोरीन पानी के साथ पास किया तो मेरे पास एक प्रोडक्ट बनता है जो कि ब्लीचिंग पाउडर में काम आता है, मतलब ब्लीचिंग पाउडर का कंस्टिट्यूएंट होता है। अब तुम वो मुझे सीधा प्रोडक्ट बता दो तो आंसर क्या होगा, calcium ऑक्सीक्लोराइड। क्या इसमें कहीं पर भी उनने मोल्स पूछे कि कितने मोल्स निकल रहे हैं? नहीं, नॉर्मल उन्होंने थियोरेटिकल क्वेश्चन पूछा जिसका अपन को सीधा सीधा जवाब देना था और जिसका टू बी ऑनेस्ट सीधा सीधा अपन का एनसीईआरटी में लिखा भी हुआ है। तो ये वाली बात रहती है, सिंपल सी चीज़ है, आराम से पढ़ते चलो। आगे क्या हो जाता है, calcium हाइड्रोक्साइड में अगर मैंने CO2 एक्सेस में पास करा दी तो ये वापस से डिकम्पोज, मतलब ये अपन का CaCO3 में बन जाता है, जो कि अपन का होता है मिल्की वाइट कलर का। इसका तो तुम लोग ने यार एक्सपेरिमेंट भी करा होगा, मतलब बारहवीं में अगर तुम लोग ने अभी स्कूल गए हो या जैसा भी चल रहा हो लॉकडाउन में, एक्सपेरिमेंट भी करा होगा कि भैया मिल्की कलर बन जाता है। यार ये तो अपन ने शायद टेंथ क्लास में भी करा था, मिल्की कलर बन जाता है, है ना, CO2 ज़्यादा पास कर दो तो। आगे क्या है, वही CaCO3 को अगर अपन ने एक्सेस में पास करा, जैसे CaOH whole to इसको अगर अपन ने पास करा CO2 तो ये बन जाता है। बट अगर मैंने इसमें एक्सेस में पास करा तो ये जो बना है ना, ये फर्दर रिएक्ट होता है CO2 और H2O में, जो अपन का बन जाता है calcium C, C A H C O three का होल ट्वाइस, calcium बाइकार्बोनेट। क्या ये वाली बात समझ में आ रही है, जो कि होता है अपन का सॉल्यूबल। तो और ये बेसिकली अपन के होगा यहाँ से, क्या मैंने बोला यहाँ पे कंपाउंड्स ऑफ calcium, बट क्या यहाँ से चैप्टर ओवर हुआ? नहीं, यहाँ से ये तो अपन का केवल आधे ही कंपाउंड्स हुए, क्योंकि अपन को अभी क्या COMPOUNDS OF SODIUM भी पढ़ना है। तो यहाँ से अपन शुरू करते हैं अपन के COMPOUNDS OF SODIUM. देखो ज्यादा नहीं है यार, यहाँ से चार ही कंपाउंड है, छोटे छोटे से चुन्नू मुन्नू से पढ़ते हैं वापस से। पहला कंपाउंड अपन का आता है sodium कार्बोनेट, जो कि अपन का होता है N A two C O three, N O two C O three. Formula क्या है, वही N A two C O three dot ten H two O, अपन ने ये छोटी क्लास में पढ़ रखा है, जिसको अपन बोलते हैं बेसिकली वॉशिंग सोडा, और इसको अपन बोलते हैं डेकाहाइड्रेट। डेका का मतलब क्या होता है, दस। इसमें वाटर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने हैं, दस। तो यही अपन का बात आ जाता है डेकाहाइड्रेट। क्या ये वाली बात समझ में आ रही है? फॉर्म्ड बाय, इसकी रिएक्शन इसलिए पता होनी चाहिए क्योंकि आ, बस इसके बाय प्रोडक्ट्स पता होना चाहिए कि अच्छा मैंने इसमें ये ये डाला, ये निकला, इसके बाद मैंने फर्दर इसको इससे पास करा तो ये निकला, इसके बाद फर्दर इसको ऐसे पास करा, अच्छा तो ये आ गया, ठीक है। क्योंकि कभी कभी जो प्रोसेस होते हैं ना उसके ऊपर भी क्वेश्चन बन जाते हैं। इसके प्रोसेस का नाम होता है सॉल्वे प्रोसेस।
आराम से आ सकते हैं उसके ऊपर क्वेश्चन कि सॉल्वे प्रोसेस से क्या बनता है। आगे अपन की बात आती है वही अमोनिया में अपन ने यार CO2 और H2O पास किया, अपन का बन गया अमोनियम कार्बोनेट। आगे वापस से मैंने CO2 H2O पास किया तो मेरे पास बन गया N H four C O three. इसके साथ मैंने NaCl पास करा जो कि अपन का बन गया N H four C L plus two N H C O three. But important बात यह है, क्या मैं N H four C L को आगे देखो, N H four C L को यहाँ पे अपन इसको कनेक्ट करो, N H four C L को अगर मैं calcium hydroxide C H whole two जो अपन ने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था, अगर मैं उसके साथ पास कराऊंगा तो मेरे पास क्या वापस से एन एच थ्री नहीं बन जाएगा, N H three plus C C L two plus H two O. जो मेरे पास टू एन एच थ्री है, क्या मैं इसको वापस से यहाँ पे यूज कर सकता हूँ? तो मैंने यही बात लिख रही है, रिकवरिंग एन एच थ्री, ठीक है। तो अब तो मैं प्रोसेस समझ में आई, प्रोसेस क्यों इंपॉर्टेंट है। प्रोसेस इंपॉर्टेंट इसलिए कि वापस से जो प्रोसेस जो अपन का बाद में एंड में अपन का बन रहा है ना एन एच फोर सी एल, उसको अपन वापस से calcium हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करा के रिप्रोड्यूस करवा सकते हैं और इसको वापस से यूज कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? आसान, इतना कोई टफ भी नहीं है। बट यहाँ पे एक मेंस में बहुत अच्छा क्वेश्चन आ सकता है और शायद आ भी चुका है। जैसे अभी अपन ने बात करी N A two C O three, क्या अपन का similarly K two C O three भी बन सकता है? sodium potassium अपन ने पढ़ रखे हैं ऐसे अपन के उसी में आते हैं आसपास में, तो क्या के टू सी ओ थ्री बन सकता है? नहीं, इसमें अपन का मेंस में आ चुका है, क्यों नहीं बन सकता? तुम रीजन दो भैया मुझे। रीजन इसका यहां से आ जाता है क्योंकि जो अपन का के एच सी ओ थ्री होता है, K H C O three is very very much soluble than K H C L. जैसे तुम इसको यहाँ पे समझ लो, ये अपन का N H four C O three बना, यहाँ पे अगर N H four C O three नहीं बनेगा तो क्या बनेगा अपन का के एच सी ओ थ्री। वही बात आ जाती है कि जो के एच सी ओ थ्री होता है वो इतना ज़्यादा सॉल्यूबल होता है कि वो वापस से घुल जाता है, मतलब वो रिएक्ट ही नहीं कर पाता, उसके पहले ही वो घुल जाता है। मैंने वही लिखा है, solubility of N H C O three is very very less than N A C L. ठीक है, वो इतनी जल्दी सॉल्यूबल हो जाता है कि भैया मतलब उसकी सॉल्युबिलिटी बहुत ज़्यादा है, इतनी जल्दी घुल जाता है कि भैया वो आगे फर्दर रिएक्ट ही नहीं कर पाता। बात समझ में आ रही है? ज़्यादा अपन का टफ नहीं है, बट ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्चुअल क्वेश्चन के ऊपर आ सकता है कि भाई N A two C O three तो बन सकता है बट के टू सी ओ थ्री क्यों नहीं बन सकता। ठीक है, तो ये अपन का है। आगे अपन देखते हैं इसके यूजेस। वही यार नॉर्मल सा लैबोरेटरी रिएजेंट, वाटर सॉफ्टनिंग के तो काम आते ही है। इसको अगर मैंने हीट करा, अगर मैंने इसको हीट करा, थोड़ा सा हीट करा, तो यार N A two C O three dot H two O plus अपन के नौ वाटर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकल जाएंगे। बट वहीं पे बात ये आती है कि अगर मैंने इसको कुछ ज़्यादा ही हीट कर दिया, जो मैंने लिख रखा है हीट फर्दर, तो ये अपन का बन जाता है N A two C O three plus H two, और इसको अपन बोलते हैं बेसिकली सोडा ऐश। ये जो मैंने यहाँ पे लिख रखा है ना सोडा ऐश, ये बेसिकली उसमें कन्वर्ट हो जाता है। क्या ये वाली बात समझ में आ रही है? आगे चलते हैं। आगे अपन का आ जाता है ऐसे sodium क्लोराइड NaCl, अरे वही अपन का कॉमन नमक जिसको मैंने बोल रखा है कॉमन सॉल्ट NaCl। आगे इसमें कुछ इंप्योरिटीज होती हैं, डेफिनेटली तुम्हें पता ही है, calcium मैग्नीशियम क्लोराइड या फिर calcium मैग्नीशियम सल्फेट्स, आसान है। Crystallization of brine solution, crystallization तुम्हें पता है और ब्राइन सोल्यूशन भी पता है। ब्राइन सोल्यूशन क्या है अपन का? हाइड्रेटेड फॉर्म ऑफ दैट, सही बात है। आगे हाइग्रोस्कोपिक, हाइग्रोस्कोपिक का मतलब ये होता है एब्जॉर्ब्स मॉइस्चर। तुमने देख रखा होगा कि अगर अपन का नमक खुला पड़ा रहा है, मान लो ऐसा नहीं कि थोड़ा सा, मान लो डब्बा भर के, डब्बा तुम्हारा खुला हुआ है जिसमें नमक भरा होता है, तुम इसको कहीं बारिश वाले मौसम में रख दो, वो गट्ठे नहीं बन जाते ऐसे गोल गोल, मतलब वो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है। बात समझ में आ रही है?
आगे इसकी अपन कुछ रिएक्शन देखते हैं। ये वाली रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो मैं बोल रहा था ना कि वो जैसे कुछ रेड प्रोडक्ट बनता है, वो रेड प्रोडक्ट क्या होता है, वो वाला क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है। क्या है? NaCl plus K2Cr2O7, K2Cr2O7 बहुत इंपॉर्टेंट कंपाउंड है जो कि तुम लोग आगे पी ब्लॉक में पढ़ोगे भी। K2Cr2O7 plus H2SO4 या के साथ हीट करा तो मेरे पास बना NaHSO4, but इसके साथ मैंने ये वाले कंपोनेंट्स भी डाल रखे हैं CrO2Cl2, मतलब chromium oxychloride CrO2Cl2, जो अपन का बनता है बेसिकली यहाँ से ऑरेंज रेड वेपर। क्या ये वाली बात अपन की समझ में आ रही? सॉरी, ये अपन का यहाँ पे बाय, ये अपन का बाय प्रोडक्ट्स में इतना है ना, रिएक्टेंट्स केवल इतने से, रिएक्टेंट्स केवल इतने से, ये अपन के बाय प्रोडक्ट्स है। तो ये वाली बात आ जाती है कि भैया अगर मैंने कॉमन सॉल्ट को K2Cr2O7 और H2SO4 के साथ हीट करा तो मेरे पास एक ऑरेंज रेड वेपर निकलता है। तो वो ऑरेंज रेड वेपर किस चीज़ का, तो मुझे यहाँ से ये वाली बात बता दो। तो बता दी मैंने किस चीज़ का निकलता है, ठीक है, CrO2Cl2, simple सी बात है। इसका आगे अपन का यूजेस पता ही है यार, यहाँ से कॉमन सॉल्ट की तरह यूज होता है, ऑफकोर्स होगा ही। आगे मैन्युफैक्चर ऑफ NaOH और Na2CO3, नॉर्मल सी बात है, अपन ने पढ़ रखी है, वही डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन से ये बनते हैं। आगे अपन का आ जाता है sodium हाइड्रोक्साइड NaOH, NaOH। इसके अपन को एक वाली बात ये याद रखनी है कि NaOH को अगर मैं अल्कली मेटल के साथ रिएक्ट कराऊंगा तो नो रिएक्शन होता है, ठीक है। कभी कभार ऐसा ये लोग मेंस में बहुत बार क्वेश्चन पूछ चुके हैं कि which of the following compounds, which of the following compounds और metals does not react with alkali metals. चार ऑप्शन पकड़ा देंगे, है ना। बोलने को क्वेश्चन इनडायरेक्ट है कि यार ये अचानक से कैसे पकड़ा दिया, बट इसकी लिंकेज यहाँ से है क्योंकि अपन को देखना पड़ेगा कि अच्छा यार NaOH अपन का अल्कली मेटल से तो रिएक्ट करता ही नहीं है। क्या ये वाली बात समझ में आ रही है? आगे देखते हैं। NaOH वही अपन को जिसको बोलते हैं कॉस्टिक सोडा। बात आ जाती है electrolysis of NaCl in Castner Kellner cell, electrolysis होता है of brine solution electrolysed. Brine solution वही ऊपर NaCl जो अपन ने बात पढ़ी है। आगे क्या आता है, डेलिक्वेसेंट। डेलिक्वेसेंट का होता है having tendency to become liquid, ठीक है, डेलिक्वेसेंट इन नेचर होता है। रिएक्शन अगर देखेंगे तो यह sodium अमलगम प्लस वाटर के साथ ये NaOH plus Hg plus H2 react करेगा। और अगर मैं C O T, CO2 के साथ रिएक्ट करवाऊँ तो NaOH plus CO2, Na2CO3, Na2CO3, ठीक है। आगे अगर अपन की बात आती है यहाँ से लैबोरेटरी रिएजेंट की तरह यहाँ पे ये यूज हो जाता है, ठीक है। आगे अपन चलते हैं अपना लास्ट जो अपन का कंपाउंड है वो है अपना basically sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate क्या है, NaCO3 जिसको अपन बोलते हैं basically baking soda. Baking soda या 10वीं क्लास में पढ़ रहे हैं, इसके अपन ने यूजेस पढ़े हैं, इसको अपन खुद यूज करते हैं प्रैक्टिकल लाइफ में, कैसे वो अपन आगे देखेंगे। रिएक्शन कैसे आती है, कुछ नहीं यार, Na2CO3 प्लस पानी निकालो, CO2 के साथ रिएक्ट कराओ, अपन का बन जाता है 2NaHCO3। बात यह आती है कि यार व्हाइट क्रिस्टलाइन सोल्यूशन होता है, decomposes on heating producing bubbles of CO2। ये वाली प्रॉपर्टी अपन की ये वाली प्रॉपर्टी अपन की यूज होती है बेक, अपन के केक्स में, केक्स में या फिर जो अपन फ्लफीनेस लाना चाहते हैं ना। अब देखो उसको छोड़ो, सबसे पहले यहाँ पे हाँ एक इंपॉर्टेंट बात आती है कि भैया ये जो PROPERTIES आपने बताई है, हमने तो यार बुक में देखी है कि काफ़ी सारी PROPERTIES हैं कि ये व्हाइट कलर के होते हैं या ये होते हैं, बट तुम उस पर ये देखो कि यार उस पर बताऊँ क्वेश्चन नहीं बनता है जनरली। तुमने देखे होंगे क्वेश्चन कभी नहीं आता यार, वो थो-, ये थोड़ी ना पूछेगा कि यार ये, आ, कौन से कलर का है, इसकी स्मेल कौन सी है, है ना। वो ये थोड़ी ना पूछेगा कि यार इसकी, इसकी कौन सी स्मेल है, इसकी ये स्मेल है, ये वो स्मेल है। ये जो स्मेल बोल के क्वेश्चन आते हैं ये अपन का दूसरा फिर इनऑर्गेनिक में अपन का पीओसी जो प्रैक्टिकल, अ, वो आता है उसमें अपन का आता है, ये ना, ये अपन का इसमें काम का नहीं है। तो PROPERTIES अपन वो वो याद रखो जो जिसके ऊपर अपन के प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन बन चुके हो। बात समझ में आ रही है? आगे देखते हैं। आगे अपन का स्किन इन्फेक्शन में काम आता है डेफिनेटली यार, बेकिंग सोडा में बहुत बार अपन का होता है, जब अपन को कुछ हनी भी काट गई है वो अपन ये सभी लगाते हैं, है ना। स्किन इन्फेक्शन हो गया, फायर एक्सटिंग्विशर हो गया, cakes for making fluffy. Fluffy कैसे? मैंने अभी यार बताया कि अगर मैं N A C O three को हीट करूंगा तो N A two C O three plus C O two plus H two निकलेगा, और जो सी ओ टू है क्या वो फ्लफी फ्लफी नहीं बना देगा, मतलब वही अपन का ऐसा पिचकू पिचकू जैसा। तो जनरली तुमने अपने घर पे भी देखा होगा कि अगर केक बनता है, मेरे घर पे तो बनता रहता है, तो ये अपन का होता है कि बेकिंग सोडा डलता है ताकि वो अपन का जो, अ, केक है वो अपन का फूल जाए, फ्लफीनेस आ जाए। बात समझ में आ रही है? एक छोटी सी यहाँ पे पॉइंट आती है यहाँ से जो कि अपन का होता है मोर्टार। मोर्टार अपन का बेसिकली बनता है स्लेक्ड लाइम का एक पार्ट और अपन का सैंड का तीन पार्ट। ये अपन का यार इन और, अ, एनसीईआरटी में मेंशन था, तो मैंने सोचा इस पॉइंट को भी मैं क्यों छोड़ूं। बात समझ में आ रही है? तो, अ, यही वाली बात है, इसको अपन ऐसे भी ले सकते हैं, ठीक है। तो, अ, I guess यार यहीं से अपन की पूरी होती है वीडियो, सारी चीज़ें मैंने कवर ही कर लिया। बट एक रिक्वेस्ट रहेगी यार, लाइक कर देना, क्योंकि, अ, जैसे अभी बताऊँ रात के कितने बज रहे हैं, अभी रात के दो बज रहे हैं, और रात के दो बजे तक मैं अगर जग के वीडियो बना सकता हूँ तो शायद तुम लोग इतना कष्ट कर सकते हो कि एक लाइक बटन क्लिक कर दो, ठीक है। कॉस्ट शायद उत-, उसमें इतना कष्ट नहीं आएगा, ठीक है। सो, uh, I guess मैंने सारी चीज़ें कवर कर दी हैं। अगली वीडियो जो भी जिस पे के ऊपर भी तुम चाहते हो नीचे कमेंट कर देना, मैं कोशिश करूँगा उसके ऊपर बनाऊँ, बट जो अपन की पहले से शेड्यूल्ड वीडियोस हैं वो तो आएंगी ही आएंगे, है ना। और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो यार, काफ़ी मेहनत लगती है और अच्छा भी लगता है जब कोई बोलता है कि हाँ वीडियो अच्छी लगी है, ठीक है। So that's all from this video, bye.